तो भाई लोग आप सबको दो पता ही है ना IPL 2030 का जो मैच नमबर 18 है। इस मैच में पंजाब किंग्स के सामने होगा गुजराड टाइटन्स है। मैच जीतेगी और खुद तो आगे चली जाएगी तो दोनों टीमें बोलेंगी ना हम मैच जीतेंगे और सामने वारी टीम को धगा मार के पीछे छोड़ देंगे वैसे हम मात करें आई पिल 2022 पिसले सीजन जो इनके बीच में दो मैच के लगया था पता है उस मैच में क्या हु पंजाब किंग से अपने घर में जवद्रस परफोर्मेंस करेंगा और घुजराट टाइटन्स को बोलेगा भाईया तुमसे ना हो पाएगा हमारे घर में हमको हरा ना वहीं गुजराट टाइटन्स बोलेगा ना जी हम तो चैंपियर ने चहां भी जाएंगे तुम्हारे उ यह जो मैच है ना रिंकु सिंग उमेश यादो के साथ खतम कर देंगे रेजल्ट आपके सामने ऐसी दोस्ता जो बैंगलोर वरसेज लखनों के बीच में मैच वा था जब लखनों के सुरू में तीन बिकट गिर गया थे तो लोगोंने बोला कि एक तरफा ना यह जो मैच है लेकिन आपका भाई टेलिग्राम पर आता है बोलता है यह जो मैच है मा का स्टोनिस और निकोला स्पूरन खतम कर देंगे मैच खता हो गया दिल्ली मुंबई वाला जो मैच था ना उसमें जब मतलब रोही सर्मा तिलक बर्मा खेले जा रहे थे मतलब बहुत अच्छी पार दिया अगर वो दोरन इक्टराम ना देते है देली के दो बोल पर तो जो मैंने बोला था वो हो जा था खैर कोई बात नहीं तो यह फायदे है मेरा टेलीग्राम जोइन करने के लिए तो अभी डिस्किप्शन में जाओ मेरा टेलीग्राम जोइन करो हाँ एक चीज ध्यान र 57 IPL के मैच के लेगा जिसमें से 25 मैच में क्या हुआ टार्गेट डिफैंड और 32 मैच में क्या हुआ टार्गेट चेज मतलब यहां के मैदान पर देखे तो 7-8 मैचों में टार्गेट चेज जादा हुआ इसका मतलब यह निकी टार्गेट डिफैंड होता नहीं 25 मैच में ट मैच में से आठ मैच में टार्गेट डिफैंड हो सकता वर 77 से 193 के बीच में स्कोर होगा आप समझ जाना जो मामला है न यह तो बराबरी का गया चीज भी हो सकता और डिफैंड भी हो सकता भाई लोग जो आज का मैच है न यह थोड़ा सा आपको हाई स्कोरिंग यह फी मीडि लेंद ही बाद करें तो 65 मीटर से 78 मीटर की मतला जो बॉंडरी वह थोड़ी सी बड़ी है उनको भी मिलते है लेकिन वह होता है ना कि इसमेस को ज्यादा हो ना करता तो इसके साथ रन भी पढ़ेंगे क्यूंकि सुरू के 2-3-9 जो थी इन वाज है चार ओंबार उनकी बोल स और भाई लोग अगर हम यहां के मादान पर दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो पंजाब किंग्स ने 56 से 56 मैच खेला जिसमें 30 मैच जीता और 26 से मैच हार गया यानि पंजाब अपने घर में देखा जाए तो बहुत अची परफॉर्मेंस ना कर पाता क्योंकि 56 म पर जाता है मतलब किंग्स अपने घर में किंग्स ना बन पाता गुज़ार टाइडन की बात करें तो पहली बार यहां के मंदान पर मैच खेलेगा देखते जब पहली बार खेलेगा तो क्या कर पाएगा उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब कर लो यार क्योंकि आपक खेलेगा और मुझे ऐसा भी लगता है कि किसके पंजाब के खेलेगे में अगर हमें पंजाब की बल्लेबाजी की बात करें तो गबर सी खड़वन बहुत यह ची फॉर्म में पिछले मैच में तो वन मैन आर्मी की तरह खेले थे परफ सीमनल सिंग की बात करें यह भी मतलब बना रहे हैं डोमेस्टिक में बढ़िया करें मतलब फॉर्म अच्छी है तो आज की मैच में फरफ सीमनल सिंग बढ़िया परफॉर्मस करते नजर आएंगे लेकिन घर में अपर जितेश सर्मा और सारुक खान जिस तरह से नाम है जिस तरह से इनका थोड़ा सा बताया गया या एक मैच में बनुकर राजा पसका ने मतलब तीन बल्लेवाज अकर देखा जाए तो बढ़िया कर रहा है लेकिन बागी के जो बल्लेवाज है वो बढ़िया नहीं कर रहे है लेकिन लियामल विश्टर अगर यह मैच केलते हैं या जब भी खेलेंगे तो उससे निली हां मैं मानता जो कहाइस वर वाड़ा बहुत अच्य गिंद्बाज है लेकिन खिलाना है तो दोनों को खिला लोग किसी अलग अलग जगें पर बाके कहम इनकी изब्सक्रा चलेबां तो बढ़िया करें लेकिन राहुल चाहर की बात कर तो इनसे एक आता विक्र मिलने हैं बाकी इनकी भी खुटाई हो रही है और प्रीद बरार भी बहुत अच्छी गेंदवाजी ना कर पारें पिछले मैच में मोहित राठी को मौकत दिया हो भी बढ़िया गेंदवाजी नही में चंजस की बात करते हैं में भी हार्दिक पांडे की वापसी होगी किसकी जगह पे होगी अभी नो मनोहर की जगह पे हो सकती है बाकि इंप्राइट प्लियर आपको वही जोस्वा लिटिल देखेंगे अगर हम यहां पर गुज़ार टाइटन्स की बात करें जो इनकी बल लाना चला था लेकिन हार्दिक पांडे बड़े बल्ले वाज है आज की बैस पर इनका में भी बल्ला चल जाए बाकिस जिस तरह से बिजय संकर ने अपनी फॉर्म दिखाई है ना तो गुज़ार टाइटन्स करा अपनी बल्ले वाजी तो और भी मजबूत होगे क्योंकि इ बात करेंगे य और डालें वाम साँकर य हां बीटख य तो अची बल्ल या दालें जहां भी टालेंगे पिटते रहेंगे जीन बाकिक की वाइश numéro क् disfr को शोब्याद कर भी कहई घंबात करें वो हश दयाल की बात करें डूव पिछला मेज जो उनके साथ घटा हो तो तो पस कभी-कभी हो जाते है ऐसे हाथ से तो वह तो हाथ सा था लेकिन उससे पहले भी येस दयाल इस सीजन उतनी अच्छी गेंद बाजी नहीं कर पार रहे है वह थोड़ा सा महगा हो रहा है बाकी जो इनकी बल्ले बाजी गेंद बाजी है ना उजा टाइटल्स की और काफी नहीं कह सकते हैं कि इंदवाजी अबरेज की बात करें 8.50 जो कि थोड़ा सा महंगा है वह तो सब गुजराट टाइटन्स की बात करें तो अपने लास्ट के सीखसी मैच में चार मैं जीता बस दो मैं आचा रहा है यह भाई साब चेंपियन है और चेंपियन की तरह ही खेल ले इस दोनाँ जो इनका बल्ले बाजी अबरेज है 171,171 और नों का जो की बढ़िया होता है लेकि जवर जस यह खतरनाख नहीं कह सकते हैं गेंदवाजी अबरेज की बात करें 8.13 जो गेंदवाजी अबरेज होता है यह ठीक ठाक होता है तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमो तो नो टीम है बराबरी की है लेकिन गेंदवाजी अब इसकी बात करती है यहाँ पर थोड़ा सा जो गुज़ाट टाइटन्स की टीम है ना वो पंजाब के एक से बहतर नजा आ रही तो भाई लोग हमने इस मैच की तो सारी एनलासेस कर डाली लगबग आपको सारी चीजे सम ना भाई हूं तो अपनी भाई का सब्पोर्ट अगर आप ही ना करेंगे सकते मेरे साथ आ सकते क्योंकि मुझे आसा लगता है अपको बोलूँगा मेरा टेलीग्राम जोएन करने के लिए जैसे मैं आपको बता रहूं जो संडे को घुजरात ब्रसुज के बीच मैश के लग बैंगलोर को लेकिन आपके भाई ने बोला ना जी ऐसा ना होने वाला मारकर स्टोनिस और निकोलास फुरान यह मैंच खतम कर देंगे यह साही चीज़े मैं अपने टेलीग्राम पर अपडेट करता हूं जो दिल ही वर्चेज मुंबई का मैंच था इस मैंच में जब मतलब र लेकिन कोई बात नहीं तो कुछ हद तक जो मैं चीज़ें बोलता हूं लगबक सही होती है एक आद दो चीज़ें गलत भी हो जाती है दस परसें नहीं होती तो इसमें क्या खराबी कोई खराबी नहीं है तो इसलिए मेरा टेलीग्राम जरूर जोइन करें वसे एक चीज का वीडियो मितना वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो आज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब मिलते हैं अगले मैं आज की फेड़ेक्शन के साथ तब तक के लिए गौड ब्लेस यू